आप सभी को प्रणाम। Saturday Story by VIBHA में आप सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। इससे पहले मैं अपनी बात शुरू करूं, आप सबको स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएं। देश आज़ाद है, हम आज़ाद हैं। आइए इस आज़ादी का सम्मान करें और अपने भीतर वह भाव लेकर के आएँ कि जहाँ हम अपने ही दर्शन वसुधैव कुटुंबकम के साथ रहते चले आए हैं। आज के इस अवसर पर Saturday Story by VIBHA में मैं आज आपको अपनी कहानी नहीं सुना रही हूँ, बल्कि आपको मैं एक ट्रैवलॉग की दुनिया में लेकर के चल रही हूँ और ख़ास तौर से ऐसी जगह जिसके बिना हमारे देश की स्वतंत्रता की कहानी अधूरी है। और जी हाँ, वह है Kala Pani. Kala Pani कहने के साथ ही अनगिनत कहानियाँ हमारे दिमाग में आने लगती है, तैरने लगती है और जिसने भी वो अंडमान के वो Cellular Jail देखे होंगे, उन सबको उस जेल और उस जेल में हमारे जाने कितने देशभक्त शहीद हुए और जिनकी शहादत के बल पर आज हम इस आज़ादी के फल का स्वाद ले रहे हैं। Manmohan Thakore साहब हमारे बहुत वरिष्ठ, बल्कि हमारे गार्जियन, हमारे पिता की उम्र के हमारे मित्र थे और उन्होंने अपना एक ट्रैवलॉग लिखा है जिसका शीर्षक है Kale Pani का Gahrav और उसमें एक इन्होंने आ, इनका है Kale Pani का Gahrav ही इसी शीर्षक से इनका ट्रैवलॉग है जिसमें इन्होंने अंडमान निकोबार की यात्रा की है और वहाँ Cellular Jail वो गए हैं और उसका वर्णन है। मैं आपको ये संस्मरण तो बहुत लंबा है, मैं आपको उसका पर्टिकुलर वह अंश आपके सामने सुना रही हूँ। ठाकुर साहब बहुत अच्छा उन, आ, लिखते थे और उनकी तीन किताबें ख़ास तौर से बहुत ही पढ़े जाने लायक है। पप्पू यानी रांगेय राघव जिनसे उनकी दोस्ती थी, उनके रांगेय राघव से याराने के पाँच वर्षों का सफ़रनामा और दूसरा Kale Pani का Gahrav जिसमें यात्रा संस्मरण है और अंतरंग जिसमें साहित्यिक मित्रों के संस्मरण है। ये बहुत ही अनमोल रचनाएं हैं। और अब सुनिए Kale Pani का Gahrav. अंडमान मेरे लिए एक पवित्र तीर्थ था जहाँ का कण कण विप्लवी वीरों की स्मृति से ओत-प्रोत था। आज़ादी के असंख्य दीवानों ने वहाँ अपनी जवानी की आहुति चढ़ाई थी।
चरम यातना, असह्य अपमान, भयंकर लांछनाओं के बीच भी इन दीवानों ने स्वतंत्रता का प्रदीप अक्षुण्ण जलाए रखा था। बचपन से इन वीरों की गाथाएं पढ़कर हमारी पीढ़ी बड़ी हुई थी। विजय सिन्हा की अंडमान्स द इंडियंस बैटल का प्रत्येक पृष्ठ मेरी कल्पना में मुखर हो रहा था उस शाम। जी चाह रहा था कि जैसे भी हो जहाज से छूट निकलूं और Kale Pani की Cellular Jail को अपने अंतरतम के सश्रद्ध नमस्कार कह आऊं। दूसरे दिन बारह बजे लंच निपटाकर मैं और सुभाष बसु चल पड़े Cellular Jail देखने। Cellular Jail के तीन ओर समुद्र है और उस समय समुद्र से ढेरों भाप ऊपर उठ रही थी। कक्षा तीन में पढ़ा पाठ याद हो आया, बादल कैसे बनते हैं। फरवरी की पहली तारीख को पोर्ट ब्लेयर का तापमान 110 डिग्री फ़ारेनहाइट था। भाप तो उठनी ही थी। हम सेलुलर सेल के हम सेल्यूलर जे, Cellular Jail के प्रवेश द्वार पर पहुंचे। देखा बाहर एक डिस्पेंसरी है जहां अब बीमारों की चिकित्सा होती है। बाहर से देखने से अंदाज ही नहीं होता कि यही है वह Kala Pani वाली जेल जिसके नाम से खूंखार डाकुओं और हत्यारों को भी पसीने छूट जाया करते थे। जेल के अंदर घुसते ही पाया कि दो बेहद ऊंची दीवारों के बीच एक पतला सा लंबा गलियारा है। मैं तीन जेलों में रह आया हूँ और करीब पाँच छह जेलें देख चुका हूँ, ये ठाकुर साहब कह रहे हैं। तथापि निसंकोच भाव से स्वीकार करता हूँ कि उस गलियारे में चलते वक्त मुझ पर भी एक अज्ञात सा भय हावी हो रहा था। अपने वक्त में इस जेल में आठ लंबी लंबी दो मंजिला विंग थी, मानो कोई ऑक्टोपस वहां स्थिर हो बैठा अपने शिकार को अपने मारात्मक शिकंजे में कसने के लिए। जापानी बमबारी में इसके दो पांव ढह गए थे। अब इसकी मात्र छह विंग ही बाकी थी। अंदर जाने पर हमें एक संतरी ने जेल का दफ्तर इशारे से बता दिया। वहां उस समय केवल एक Hindi भाषी कर्मचारी ही बैठा था। हमारा परिचय पाने पर उसने एक संतरी को हमें जेल घूम फिरकर दिखाने का आदेश दे दिया। उन दिनों दफ्तर के बाहर एक लकड़ी के बोर्ड पर Hindi में लिखा हुआ था, इस जेल में वीर सावरकर, भाई परमानंद प्रभृति क्रांतिकारी रखे गए थे। कब रखे गए थे, किन के साथ रखे गए थे, कहाँ रखे गए थे, इन सब के बारे में वह पट्ट मौन था। संतरी हमें एक विंग में ले गया। छोटी छोटी अंधेरी कोठरियों की लंबी कतार, हर एक कोठरी का एक फाटक जिसमें मोटी छड़ें थीं और जिसका ताला फाटक की बगल में विशेष रूप से बनाए गए आले में झूलता रहता था। मैं जिन जेलों में रह चुका था वहाँ की काल कोठरियाँ भी इन कोठरियों की अपेक्षा अधिक बड़ी और उजली हुआ करती थीं। हमने संतरी से एक कोठरी खोलकर उसे भीतर से दिखाने का अनुरोध किया।
ताला खोलकर हम अंदर घुसे। देखा, ऊपर छत के पास एक छोटा सा रोशनदान था जिससे हवा भले अंदर बाहर आ जाए, प्रकाश कदापि प्रवेश करने का साहस नहीं जुटा पा सकता था। कोठरी में न कहीं खाट थी न कुर्सी। फर्श पर ही कंबल फट्टा बिछाकर सो जाओ। टट्टी पेशाब की हाजत भी उसी कोठरी में रफा करो और अंधेरा गाढ़ा होने के साथ साथ अपने विचारों के सैलाब में डूबकर निद्रा देवी का आवाहन करो। बस यही नियति होती थी यहाँ लाए गए डामल कैदियों की। मैंने देखा कोठरी की दीवार पर किसी कैदी ने एक से इकतीस तक की गिनती उर्दू अंकों में लिख रखी थी, जिन पर वह टेढ़ी रेखाएं खींचता रहता था एक दिन बीत जाने पर। उसे प्रत्येक अंक को एक सौ अड़सठ बार काटना पड़ा होगा। आजन्म कैद कम से कम चौदह वर्षों की होती है। इस कोठरी को देखते समय मेरी आंखों के सामने बायरन का प्रिजनर ऑफ शियो घूम रहा था, जिसे काल कोठरी में रहते रहते अपनी हथकड़ी बेड़ी से भी प्यार हो गया था। अंग्रेज साम्राज्यशाही की बर्बरता का यह जीवंत प्रतीक Cellular Jail आज किस स्थिति में है मैं नहीं जानता, पर चाहूँगा कि उसकी प्रत्येक कोठरी पर उन कैदियों का नाम स्वर्णाक्षरों में लिखकर टांगा जाए जो वहाँ रखे गए थे, और इस जेल में ही कहीं राष्ट्रीय जेल म्यूजियम बनाया जाए जहाँ इन विप्लवियों की तस्वीरें, उनका जीवन वृत्त और वहाँ के अमानवीय जेलरों द्वारा उन पर ढाए गए पाशविक अत्याचारों का पूरा पूरा वर्णन रहे। एक कोठरी देखकर ही हमारे मन की दशा इस योग्य न रही कि और अधिक कोठरियां हम खुलवा पाते। संतरी भला आदमी था, लेकिन उस बेचारे को राष्ट्रीय आंदोलन और विशेषकर क्रांतिकारियों के बारे में कोई विशेष जानकारी थी ही नहीं। हमें क्या बतलाता। वह तो यही जानता था कि अब उस जेल में स्थानीय कैदी ही रखे जाते हैं, चोर, गिरहकट, उठाई गिर। काश वहाँ सुशिक्षित गाइड रखे जाएं तो सेल्युलर देखने आए दर्शकों को यह याद रख रह सके कि भारत की आज़ादी केवल सत्याग्रह और नमक आंदोलन से ही नहीं मिली है। चौ सोलह से बाईस सितंबर उन्नीस सौ चौरासी के साप्ताहिक हिंदुस्तान में डॉक्टर प्रशांत वेदालंकर से ज्ञात हुआ कि ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ उन्यासी को इस जेल को राष्ट्रीय स्मारक का रूप दे दिया गया है, जहां उस काल के अनेक अमानुषिक अत्याचारों का परिचय मिलता है। तथापि उनके मतानुसार वह उतना शानदार नहीं है जितना उस, उसे होना चाहिए। <laughs> कब सीखेंगे हम अपने इतिहास का सही आकलन करना?
उसके लिए देश के हज़ारों वीर क्रांतिकारियों ने अपने प्राणों की बाजी लगाकर गो गाली गोली श्रृंखल जेल जालिम के हैं अंतिम खेल को प्रत्यक्ष भोगा है। बहुत बहुत धन्यवाद। आज़ादी का जश्न मनाइए, आज़ादी की खुली हवा में सांस लीजिए और महसूस कीजिए कि इन क्रांतिकारियों ने, इन वीरों ने, इन भारत माँ के सपूतों ने, सपूतियों ने अपनी जान की परवाह न करके हमें वह अनमोल धन दिया है जिसके बल पर हम आज खुली हवा में जी रहे हैं, सांस ले रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बने रहने के लिए और एक बार फिर से आप सबको प्रणाम और अभिनंदन।